हेलो दोस्तों, welcome to my channel. दोस्तों कैसे हैं आप? मैं उम्मीद करूँगी आप सब लोग बहुत अच्छे होंगे। मैं भी बहुत अच्छी हूँ। और सर्दियाँ आ गई हैं, सर्दियाँ एंजॉय कीजिए। तो दोस्तों आज की वीडियो में बनाएंगे एक अच्छी सी क्रीम, या उसको सीरम बोल लीजिए या जेल बोल लीजिए, एक ऐसा अप्लाई ऐसा बनाएंगे जिसको आप रात को लगा के सो जाइए और रेगुलरली लगाइए, चाहे उसको वीक में दो तीन बार लगाइए, तो उससे आपकी स्किन काफ़ी इम्प्रूव हो जाएगी। और जिनकी शादी होने वाली है अभी जल्द ही, वो भी लगा सकते हैं, बाकी कोई भी लगा सकता है। तो उसके लिए हमें चाहिए जो जो सामान, पहले वो देख लीजिए। तो फ्रेंड्स यहाँ पे मैंने एक बाउल ले लिया है और उसमें डालने के लिए मैंने जो सामान लिया है, लिया है एलोवेरा जेल, आप किसी भी ब्रांड का ले लीजिए। और विटामिन ई के कैप्सूल, हमें एक कैप्सूल चाहिए। और यहाँ पे मैंने लिया है ये केसर। अच्छा, ये प्योर होना ज़रूरी है, बिल्कुल आप ध्यान से देख लीजिए। अच्छी जगह पे, जहाँ से अच्छी सी किसी शॉप से बाय कीजिए, जहाँ पे प्योरिटी की आपको गारंटी हो कि प्योर ही मिलेगा। तो ये तो सबसे पहले हम लेंगे वन स्पून एलोवेरा जेल। तो वन स्पून एलोवेरा जेल मैं ले लेती हूँ यहाँ पे, और इसको आप बना के रख रख सकते हैं अपना, और डेली इसको अप्लाई कर सकते हैं जब तक ये चलेगा। इसमें तीन से चार मैं धागे अपने केसर के लूँगी, एलोवेरा जेल में भिगो के रख दूँगी। ये देख लीजिए, तीन से चार धागे मैंने एलोवेरा जेल के, इसमें पाँच छः भी, जितने भी आप ज़्यादा भी ले सकते हैं, पाँच छः तक ले सकते हैं। तो ये मैंने इसके अंदर भिगो रही हूँ। दोस्तों लाइट पूरी ना वीडियो ऊपर से करने पर ही लाइट पूरी आ रही है, इसीलिए मैं उठा उठा के ही दिखा देती हूँ आपको। ये देखिए, इसमें मैंने केसर और ये डाल दिए है। अब इसके बाद हम लेंगे एक विटामिन ई का कैप्सूल, हम इसके अंदर मिला लेंगे। तो इसको इसको काटना पड़ता है। विटामिन ई का कैप्सूल बहुत ही रीज़नेबल मार्केट में मिल जाता है, बिल्कुल महंगा नहीं होता है। आप इस तरीके का पूरा पत्ता ले लीजिए और इसको ऊपर से काट के इस कैप्सूल को इस कटोरी में खाली कर दीजिए। तो मैं इसको पहले कट कर लेती हूँ। सो गाइज़ ये देखिए, मैं इसको कट कर के ले आई हूँ। और अब मैं इसको इसमें, अच्छा आप इसमें हाफ ही डालिए, पूरा डालने की नीड नहीं है, क्योंकि ये बहुत चिपचिपा होता है, चिपचिपी स्किन कर देता है। तो मैं इसको हाफ डालूंगी और हाफ इसमें बचा लूँगी। या फिर आप एलोवेरा जेल की क्वांटिटी डबल कर दीजिए, दो स्पून ले लीजिए और एक साथ बना के फ्रिज में स्टोर करके रख सकते हैं। नहीं तो इसको भी ऐसे ही खड़ा करके आप किसी प्लेस पे रख देंगे ना फ्रिज में तो भी ये ख़राब नहीं होगा। नेक्स्ट डे इसको यूज़ कर लीजिए। चलिए, अगर इकट्ठा बना लेते हैं तो अच्छा है, केसर जो है अपना प्रॉपर कलर छोड़ देता है। तो अब हम इसे मिक्स करेंगे। ये मत सोचना कि इसमें बस ये क्या है, एलोवेरा जेल केसर वाला बन गया, नहीं, इसमें विटामिन ई का कैप्सूल है। और ये जो केसर हम तुरंत इसमें मिक्स कर रहे हैं ना, इसका इफेक्ट जो है बिल्कुल अलग ही आएगा। ये देखिए, बिल्कुल ऐसा कलर तो इसका तुरंत ही होना स्टार्ट हो गया है और ये बिल्कुल क्रीम फॉर्म में आ जाता है मिक्स करते करते। और इस क्रीम को आप रात को अप्लाई करेंगे ज़रा सी लेके अपने फेस के ऊपर, फेस वॉश करने के बाद, तो आपकी स्किन पर काफ़ी अच्छा glowing skin आपकी हो जाएगी। इस तरीके से प्रॉपर मिक्स करके आपको दिखाती हूँ। तो फ्रेंड्स, इस तरीके से मिक्स हो गया है तुरंत में। अगर आप इसको पहले से मिक्स भिगो के रखेंगे तो और भी अच्छा इसमें कलर आ जाएगा केसर का। तो इसको बस ज़रा सा लेना है। अच्छा, नाइट में इसको नाइट क्रीम की तरह यूज़ कीजिए, इतना सा लीजिए बस, बाकी का आप स्टोर कर सकते हैं। नाइट में इसको नाइट क्रीम की तरह यूज़ कीजिए फेस वॉश करने के बाद। और आप दिन में मॉर्निंग में अगर चाहें तो आप इसको, इसमें केसर केसर तो है सॉरी, चंदन का पाउडर इसमें मिक्स करके आप इसको एज अ पैक भी लगा सकते हैं, काफ़ी अच्छा रहता है वो भी। तो अगर आप ये अप्लाई करेंगे रेगुलरली अपने फेस के ऊपर, रेगुलरली इसको अप्लाई करेंगे ना, तो आप देखिएगा कितनी अच्छी आपकी स्किन पे ग्लो आ जाता है। ये मैंने भी अप्लाई कर लिया है आज, आपको बताने के चक्कर में मेरा भी अच्छा सा स्किन केयर हो गया। और मैं हमेशा गाइस, एक बार मेरी स्किन जो है काफ़ी डैमेज हो गई थी केमिकल यूज़ की वजह से, तो उसके बाद मैं अपने स्किन के ऊपर हमेशा नेचुरल प्रोडक्ट ही लगाती हूँ। मेरे व्लॉग्स में आपको, मेरी वीडियोस में आपको हमेशा नेचुरल ट्रिप, नेचुरल ट्रिप नहीं, <laughs> नेचुरल टिप्स भी ही मिलेंगी। तो उन्हीं को ही मैं बताती हूँ कि कोई भी केमिकल यूज़ करना ना ही मेरे को पसंद है, ना ही मैं किसी को बताती हूँ। तो इसको मैं थोड़ा सा लिप्स के ऊपर भी अप्लाई कर लेती हूँ। विटामिन ई और एलोवेरा जेल है। तो चलिए, मेरी तो हो गई है स्किन केयर, और आप भी कर लीजिए अपनी स्किन केयर। और अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ मुझे लाइक कीजिए और मुझे ज़रूर कमेंट बॉक्स में बताइए आप किस तरह की वीडियो देखना चाहते हैं मेरे चैनल पर। Cooking video, skin care video, makeup video या vlogging या सबका मिक्स एंड मैच, प्लीज़ मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जल्दी ही मिलूंगी अब। तो बाय बाय, टेक केयर।